गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको cs rank के लिए ऐसा खतरनाक कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ कि इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन को यूज करोगे तो आपको ZERO DAMAGE पड़ेगा। मतलब एनिमी आपको कहीं से भी मारकर चला जाता था वो अब मार नहीं पाएगा। एनिमी के ऊपर आप रश करोगे और एनिमी को मार के चले जाओगे तो एनिमी को पता भी नहीं चलेगा और एनिमी आपको डैमेज देगा तो आपको डैमेज कम पड़ेगा, मतलब आपको जीरो का डैमेज पड़ेगा।
अरे बाबा!
चलो वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, वीडियो को एंड तक देखते रहना। तो सबसे पहले एक्टिव कैरेक्टर में आपको केंटा कैरेक्टर को लेना है। अभी के टाइम पे इस कैरेक्टर को कोई भी बंदा यूज नहीं करता है, लेकिन ये कैरेक्टर ओवर पावर है। ये कैरेक्टर की एबिलिटी है कि 60% डैमेज रिड्यूस कर देता है, मतलब एनिमी आपको डैमेज देगा तो आपको डैमेज कम पड़ेगा।
ये
ये कैरेक्टर एक शील्ड क्रिएट करता है इसके आर पार आपको डैमेज लगता है, 60% डैमेज कम पड़ता है।
जिस है।
एनिमी ने मुझे पीछे से डैमेज दिया इसलिए मुझे डैमेज लगा और मैंने एक केंटा कैरेक्टर की एबिलिटी को यूज करके एनिमी को मारा तो वो एनिमी मुझे डैमेज नहीं दे पाया। ये तो सिर्फ मैंने केंटा कैरेक्टर को यूज किया था। केंटा कैरेक्टर के साथ में मैं आपको जो पैसिव कैरेक्टर बताऊं उस पैसिव कैरेक्टर को यूज करोगे तो आपको जीरो का डैमेज पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको केंटा कैरेक्टर के साथ में आपको सानी कैरेक्टर को लेना है। देखो आपके पास जब सानी कैरेक्टर होगा और आप केंटा कैरेक्टर की एबिलिटी को यूज करोगे तब सानी कैरेक्टर की मदद से आपको एक्स्ट्रा एचपी मिल जाएगी। आपके साथ में आपके टीममेट आपके आसपास होंगे तो उनकी एचपी भी ज्यादा हो जाएगी।
मैं नहीं मानता।
केंटा कैरेक्टर की मदद से आपको 60% डैमेज कम पड़ता है और साथ में सानी कैरेक्टर होगा तो आपको एक्स्ट्रा शील्ड पॉइंट मिलेगा। एनिमी आपको डैमेज देगा तो वो आपके शील्ड पॉइंट पर लगेगा और शील्ड पॉइंट खत्म हो जाने के बाद आपको डैमेज लगेगा। और केंटा कैरेक्टर के साथ में आपको सानी कैरेक्टर को यूज करना है, उसके बाद आपको जेबिप्स कैरेक्टर को यूज करना है।
और
जेबिप्स कैरेक्टर की एबिलिटी है कि आपके पास ईपी होगी और कोई भी एनिमी आपको डैमेज देगा तो वो डैमेज आपकी ईपी पर लगेगा, बाद में आपको डैमेज पड़ेगा। ये सभी कैरेक्टर को यूज करोगे तो आपको एनिमी मार ही नहीं पाएगा, एनिमी को लगेगा कि ये हैकर है कि क्या।
गा।
तो क्या नाचूं मैं?
जेबिप्स कैरेक्टर की मदद से आपको 8% डैमेज कम पड़ता है और आपको डैमेज लग भी जाता है। तो तीसरे पैसिव कैरेक्टर में आपको फोर्ड कैरेक्टर को लेना है। केंटा, सानी और जेबिप्स कैरेक्टर की मदद से एनिमी के साथ आप फाइट करोगे तब आपको जीरो का डैमेज पड़ेगा, लेकिन एनिमी आपको डैमेज दे भी देता है तब आपके पास फोर्ड कैरेक्टर होगा तो आपको 14 एचपी इंक्रीज करके देगा। इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन को आप cs rank में यूज करोगे तो एनिमी आपको इतना ज्यादा डैमेज नहीं दे पाएगा कि आपको मेडकिट मारने की जरूरत पड़ेगी। और cs rank में इसी कैरेक्टर कॉम्बिनेशन को यूज करके देखना, आप आसानी से रैंक पुश भी कर पाओगे और आसानी से हर एक मैच को बुया कर लोगे। तो आपको cs rank का ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन कैसा लगा कमेंट में बताना। चलो वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके जाना और आप हमारी चैनल पे नए आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना। और चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।